मित्रों आप सभी को नमस्कार सहेब बंदगें मैं मानों जीवन के लिए चार बातें निविदन करने जा रहा हूँ प्रथंग चलते ही रहें कहीं रूके ना और लोटे ना हमारी मंजिल अवस्य हमें मिलेगी दूसरी बात गुरु के निकट बैठने से सारे कलेश दूर होते हैं और हमें आत्मिक रोशनी के साथ परम सांती मिलती हैं तिसरी बात जब तक जब तक हम बाहर की दृश्यों को देखते रहेंगे तब तक हम निर्विकल्प समाधी सुक से वंचित होते रहेंगे चौंती बात प्रतिकुलता किसके जिवन में नहीं आई है राम, क्रेश्न, महावीर, बुद्ध, इसा, महुम्मद, कबीर, मीरा, आदि पर किसी ने अपने धै लक्ष को नहीं छोड़ा बस आज इतनी सी बाते हम अपने जिवन में अपनाने के कोशिस करें